नमस्कार, वेलकम टू world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या भारत अपनी आर्मी सेंड करेगा Afghanistan में। नाउ इंडिया के पास अभी के लिए क्या ऑप्शन है, क्या हम कर सकते हैं, ये भी हम प्रॉपरली डिस्कस करेंगे। और ये topic by the way UPSC perspective से काफी इंपॉर्टेंट है under mains paper two subsection India and its neighbourhood. Now first of all ये क्वेश्चन भी आज के समय क्यों सामने आ रहा है, हम लोग अपनी मिलिट्री, अपनी आर्मी Afghanistan में सेंड क्यों करेंगे? वेल, इसके वेरियस रीजंस हैं। प्राइमरी रीजन यहाँ पर है इंडिया के एसेट। हाल ही में member of parliament Shashi Tharoor ने केंद्र सरकार से एक क्वेश्चन पूछा था कि क्या हमारी जो थ्री बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है इन Afghanistan, जो थ्री बिलियन डॉलर्स का टैक्स पेयर्स मनी है जो हमने इन्वेस्ट किया था in Afghanistan for its better future, क्या हम यहाँ पे एक्सेप्ट कर ले कि वो सारा पैसा वेस्ट चला गया है? और देखो थ्री बिलियन डॉलर्स में हमने Afghanistan में यहाँ पे डैम्स बिल्ड किए हैं, इनका जो पार्लियामेंट है वो हमने बिल्ड किया है, हमने रोड्स कंस्ट्रक्ट करी है Afghanistan में जो लिंक करती है ईरान और Afghanistan दोनों को। और इन द फ्यूचर भी हमारे बहुत बड़े यहाँ पर प्लान्स थे कि रेलवे लिंक यहाँ पर हम बनाएंगे और चाबहार के थ्रू यहाँ पे Afghanistan को हम कनेक्ट करेंगे और फिर हम उज्बेकिस्तान तक पहुंच सकते हैं। तो आप अगर सोच कर देखिए, Afghanistan में अगर कंप्लीटली Taliban का टेक ओवर हो गया और Taliban यहाँ पे जैसे कि आप जानते हैं बहुत ज़्यादा प्रो चाइना और प्रो पाकिस्तान है, तो ऐसे सिनेरियो में ये एक्सपेक्ट करना कि ये लोग इंडिया को एंट्री देंगे all the way to Central Asia, हो सकता है कि इस केस में इंडिया को अपने प्लान्स चेंज करने पड़े और चाबहार पोर्ट का इस्तेमाल करके नया इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करके फिर तुर्कमेनिस्तान से होते हुए सेंट्रल एशिया जाना पड़े। इसमें हमारे बिलियंस ऑफ डॉलर्स और खर्च होने वाले हैं। चाबहार प्रोजेक्ट वेस्ट नहीं होगा, चाबहार प्रोजेक्ट की जो इंपॉर्टेंस है ये काफ़ी हद तक बनी रहेगी। हमारे पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हम ईरान को सीधा जोड़ सकते हैं जॉर्जिया से। जॉर्जिया आपको पता होगा बहुत ही ज़रा फ्रेंडली कंट्री है भारत का, हाल ही में हमारे विदेश मंत्री भी गए थे जॉर्जिया में। तो ये सब ऑप्शंस हैं, मगर इस सब में घूम फिर के बात वही आती है, फ्रेश इन्वेस्टमेंट्स हमको चाहिए होगी। ना एक क्वेश्चन यहाँ पे आप ये भी पूछ सकते हैं कि क्या वैसे अभी के लिए जो इंडिया के एसेट्स हैं इन Afghanistan, इनको जेन्युइनली कोई थ्रेट है, Taliban ने ऐसा कुछ कहा है? तो देखो Afghanistan से ही बहुत सी रिपोर्ट सामने आई है कि Taliban ने Afghanistan को ये कहा है कि जो भी इंडिया बिल्ट एसेट्स हैं इन Afghanistan उनको टारगेट करो। ना ऑब्वियस सी बात है ये मोस्ट प्रॉब्ली डैम को डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे क्योंकि इससे बाढ़ आ सकती है, पानी की कमी हो सकती है, जो वहाँ पे आम लोग हैं वो Taliban के अगेंस्ट हो सकते हैं, तो डैम को डिस्ट्रॉय करने के चांसेस काफ़ी हद तक कम है। हाँ, जो इंडिया यहाँ पर रेलवे लाइन बिछा रहा था, जो इंडिया ने सड़कें यहाँ पर ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट कर ली है, उसमें हो सकता है कि Taliban काफ़ी हद तक बाधा डाले और उन एसेट्स को डिस्ट्रॉय कर दे ताकि इंडिया को ऑल टुगेदर फिर तुर्कमेनिस्तान या फिर जॉर्जिया की तरफ देखना पड़े टू रीच सेंट्रल एशिया या रशिया। तो इसलिए आज के समय बात उठ रही है कि हो सकता है कि भारत इतने मैसिव लॉसेस को बचाने के लिए एक बार को मिलिट्री डिप्लॉय कर दे और Afghanistan में एक टाइप का पावर शेयरिंग पैक्ट करवा ले। इसमें क्या होगा कि Afghanistan का कुछ रीजन कंट्रोल करेगी अफगान गवर्नमेंट और बाकी का जो मेजॉरिटी रीजन है वो कंट्रोल करेगी Taliban और दोनों पीसफुली कोएग्जिस्ट करेंगे। इसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि Taliban बहुत ज़्यादा पावर हंग्री है, उनके पास स्ट्रेटेजिक मोमेंटम है, वो लगातार एडवांस करते जा रहे हैं। आज के समय अशरफ गनी के पास जो मिलिट्री अवेलेबल है, जो ट्रेन करी है यूएस ने, इसकी संख्या है एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास और Taliban रफली आप कह सकते हैं सत्तर अस्सी हज़ार के आसपास है। मगर Taliban के पास ज़्यादा वॉर एक्सपीरियंस है, ये लोग ज़्यादा फियरलेस है, सुसाइड बॉम्बिंग को लेकर ज़्यादा ये शर्माते नहीं हैं। तो इसलिए पॉसिबिलिटी यहाँ पे बताई जा रही है कि आने वाले कुछ महीनों में अगर किसी और कंट्री ने कोई बड़ा स्टेप नहीं चला अशरफ गनी की सरकार को बचाने के लिए, तो Taliban यहाँ पे ओवररन कर जाएगा काबुल को। तो इसलिए हम देख रहे हैं कि Afghanistan बार बार ये हिंट्स ड्रॉप कर रहा है। ओपनली तो ऑब्वियसली ये बोलेंगे नहीं कि हमें बचाओ, हम मर रहे हैं यहाँ पे, मगर ये बहुत बार बहुत ही सटल तरीके से कह चुके हैं कि अगर Taliban के साथ हमारी बातचीत फेल हो गई तो हम भारत की मिलिट्री असिस्टेंस मांग सकते हैं। और इस बात को लेकर Taliban भी काफ़ी हद तक अवेयर है, चाइना भी काफ़ी हद तक अवेयर है। Taliban ने ऑलरेडी कह दिया है कि इंडिया को इम्पार्शल रहना होगा अफगान इशू को लेकर, ना अशरफ गनी की साइड लो ना हमारी साइड लो, इम्पार्शल रहो। और इवन चाइना में भी आप अगर देखोगे तो यहाँ पे इनके सरकारी मीडिया ने ये आर्टिकल पब्लिश करने स्टार्ट कर दिए हैं कि इंडिया आजकल Afghanistan गवर्नमेंट को सिंपली इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि इंडिया यहाँ पे उम्मीद कर रहा है कि इंडिया की एक फ्रेंडली गवर्नमेंट रहे इन Afghanistan, और अगर Taliban पावर में आ गया तो Afghanistan बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाएगा to Pakistan and even China. China इस बात को लेकर बहुत हद तक अवेयर है। और घूम फिर के अब क्वेश्चन आता है इंडिया पे कि इंडिया यहाँ पे इवेंचुअली अपने सोल्जर्स काबुल में उतारेगा या फिर हम यहाँ से दूर रहेंगे। और ये मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन प्रॉपरली भारत के सामने आने वाला है आने वाले कुछ दिनों में, जब Afghanistan के आर्मी चीफ जिन्होंने रिसेंटली अपनी पोस्ट संभाली है जून के महीने में, जून 2021 में, जनरल वली मोहम्मद, ये भारत में आएंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट के लिए। तीन दिन की इनकी विजिट होगी यहाँ पर। और बताया यहाँ पर यह जा रहा है कि ये इंडिया से ऑफिशियली हेल्प मांगेंगे। ये यहाँ पर कहेंगे कि एटलीस्ट कुछ हज़ार सोल्जर्स के आसपास तो आप काबुल में उतारिए ताकि हमारा मनोबल यहाँ पर बने, हमें लगे कि एक प्रॉपरली वेल ट्रेंड Army जिसको काफ़ी हद तक एक्सपीरियंस है ये हमारे साथ लड़ रही है। मगर क्या इंडिया ऐसा करेगा? इसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्या है। आप अगर सोच कर देखें, अगर हम रफली सिर्फ एक हज़ार सोल्जर्स ही उतारते हैं Afghanistan में, इंडियन सोल्जर्स हैं, obviously they will make an impact, इससे Taliban भी काफ़ी हद तक रुक जाएगा। मगर प्रॉब्लम यहाँ पे आएगी इंडिया में इंटरनली, क्योंकि अगर हम यहाँ पर ये मान के चले कि हम लोग अपने सोल्जर्स Afghanistan में भेजते हैं और यहाँ पर जीरो कैजुअलिटीज होती है, हमारे सोल्जर्स को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होता, ये एज्यूम करना काफ़ी हद तक गलत होगा। Taliban काफ़ी बार रॉकेट्स का यूज़ करता है, आर्टिलरी का भी यूज़ करता है। तो अगर मान लीजिए कि हमारे कुछ जवान Afghanistan में वीरगति को प्राप्त हो गए तो सारा ब्लेम इमीडिएटली आ जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट पे कि हम लोगों ने अपने जवान इतनी दूर Afghanistan में क्यों भेजे हैं। और जो प्रेशर कई सालों से अमेरिकन प्रेसिडेंट झेलते आए थे कि हमारे जवान दूर जाके बाकी कंट्रीज में बलिदान क्यों दे रहे हैं, सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा इंडियन गवर्नमेंट से। फिर एक इशू यहाँ पर यह भी आता है कि इंडिया अगर अपनी आर्मी यहाँ पर डिप्लॉय करता है इन Afghanistan, तो फिर पॉसिबिलिटी है कि चाइना और पाकिस्तान Taliban के सपोर्ट में कश्मीर और लद्दाख की जो बॉर्डर है यहाँ पर अग्रेशन स्टार्ट कर दे। अग्रेशन का मतलब ये नहीं है कि वॉर स्टार्ट कर दे, मगर जिस तरीके से दोखलाम हुआ था, चाइना ने अपनी जो जवान है ये काफ़ी आगे डिप्लॉय कर दिए थे, या फिर पाकिस्तान ओकेजनली फायरिंग स्टार्ट कर देता है, ऐसा होने की पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है अगर इंडिया भेजता है सोल्जर्स इन Afghanistan. तो इंडिया की देखो स्ट्रैटेजी अभी के लिए यहाँ पर यह है कि Afghanistan की जो आर्मी है इसको प्रॉपर तरीके से वेपन्स हम प्रोवाइड करें। Afghanistan बहुत ही लंबे समय से हमसे ऑफेंसिव मिलिट्री हार्डवेयर रिक्वेस्ट कर चुका है। इंडिया ने दिए हैं अब तक Afghanistan को ऑफिशियली ऑन पेपर चार एम आई ट्वेंटी फोर हेलीकॉप्टर और थ्री चीता यूटिलिटी हेलीकॉप्टर। और अभी भी आप अगर देखो तो यही इंडिया का मेन ऑप्शन है कि Afghanistan को वेपन्स हम प्रोवाइड करें। पाकिस्तानी मीडिया ने तो रिसेंटली आर्टिकल्स भी पब्लिश किए हैं कि इंडियन एयरफोर्स ने सीक्रेटली एयरलिफ्ट किए हैं वेपन्स टू Afghanistan. बहुत सी आर्टिलरी शेल्स, बहुत सी गन्स, बहुत सारा एम्यूनेशन ये इंडिया ने ड्रॉप किया है Afghanistan में ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के जरिए। ना ये बात सच है या नहीं है इसके बारे में 100% श्योरिटी के साथ कोई कह नहीं सकता, मगर ये इंडिया के पास एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि आप इसका ऑल्टरनेटिव देखो, इसका जो विकल्प है आप इसको अगर देखो तो इंडिया अगर मान लो यहाँ पर कुछ भी नहीं करता, हम लोग बस चुपचाप बैठे रहते हैं और वेट करते हैं कि Taliban इवेंचुअली काबुल को ओवरटेक कर ले, उसके बाद ये एक्सपेक्ट करना कि Taliban जिसको बहुत सपोर्ट मिली है फ्रॉम पाकिस्तान, फ्रॉम चाइना, ये इंडिया को बिजनेस करने देगा इन Afghanistan, इंडिया के प्रोजेक्ट्स बनने देगा इन Afghanistan, ये सब पॉसिबल नहीं होगा। Taliban ऑब्वियसली एक एंटी इंडिया स्टांस रखेगा, चाहे इंडिया पे ये लोग अटैक ना करे, कश्मीर में अपने लोग ना भेजे, मगर जो इंडिया के प्रोजेक्ट्स हैं इनको ही अगर ये रोक देते हैं, इंडियन इंजीनियर्स की एंट्री ये लोग यहाँ पे बैन कर देते हैं, तो उससे ही इंडिया को एक बहुत ही बड़ा स्ट्रेटेजिक लॉस होगा। तो देखो the time to act is now, या तो इंडिया यहाँ पे एक्ट करेगा या फिर हम एक्सेप्ट ही कर रहे हैं यहाँ पे ये बात कि इंडिया की जो सारी इन्वेस्टमेंट थी ये बिल्कुल पानी में चली गई और अब ऑल टुगेदर सेंट्रल एशिया की तरफ नए रूट्स ढूंढने का टाइम आ चुका है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो अपना कोर्स ऑफ चॉइस, मगर यहाँ पे जो ओरिजिनल प्राइस लिखा है ये पे मत कर देना। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे आप परचेज करते हैं यूपीएससी का प्लस कोर्स तो 24 मंथ का कोर्स आपको पड़ेगा 3000 रुपीज़ का, मगर यहाँ पे आप अगर डालते हैं code PD ten, the prices will fall even more. So use the code PD ten and save money. और बाय द वे अगस्त एक से जो सारी सब्सक्रिप्शंस हैं इनके प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, तो अगर आप अपना कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो now is a great time to do it. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.